Jai Hind, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत। भारतीय सेना के रिटायर्ड अधिकारी हमेशा जेसीओ और जवानों का हक छीन लेते हैं। जब भी जेसीओ जवानों के अधिकारियों की बात आती है तो अपने अधिकार आगे रख देते हैं और जब उसमें कुछ कमी पाई जाती है तो बाबू और नेताओं को कोसते हैं। ऐसा इनका हमेशा ही चला आ रहा है, लेकिन अब जेसीओ और जवान समझ चुका है और उसने अधिकारियों की फ्रेटर्निटी से 20 कड़क सवाल पूछे हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, 20 कड़क सवाल अधिकारियों से पूछते हैं जेसीओ और जवान। इनमें कोई भी ऐसा अधिकारी है वो इनके जवाब दे सकता है। देखिए, एनीवन फ्रॉम इलाइट क्लास यानी defence officers may clarify as they are abusing babus and netas for wrong doings everywhere like in one rank one pension, pay, promotion और एनएफयू। जब भी इनके हितों की बात आती है, इनको थोड़ा सा यदि कम मिलता है तो सीधा बाबू और नेताओं को कोसना शुरू कर देते हैं। और अब आप सबको पता है कि कांग्रेस पार्टी ने एक एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट बनाया है। डिपार्टमेंट हमेशा सरकारों में होता है, लेकिन यहाँ पे कांग्रेस पार्टी ने एक एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट बनाया है जिसमें कर्नल, ब्रिगेडियर, मेजर जनरल और उससे ऊपर अधिकारी शामिल है। उसमें जेसीओ और जवानों का नाम ही नहीं है। तो आइए 20 सवालों में से पहला सवाल है जेसीओ जवान का, who proposed separate military service pay for officers, nurses and jawans. यानी अधिकारी ये बताने की कोशिश करें या बताएं कि अधिकारियों, नर्सों और जवान के लिए अलग-अलग एमएसपी का प्रावधान किसने करवाया। कौन था जिसने ये बताया कि अफसर्स की एमएसपी ज़्यादा हो, एमएनएस की थोड़ी सी कम हो और जेसीओ जवानों की एमएसपी बिल्कुल ही कम हो। दूसरा सवाल है जेसीओ जवानों का, who proposed military service pay for nurse more than a subedar major. सिपाही से लेके सूबेदार मेजर तक असली हक है मिलिट्री सर्विस पे का। तो ऐसा कौन आदमी था, कौन अधिकारी था जिसने ये प्रपोज किया कि एमएनएस की जो एमएसपी है वो सिपाही से लेके सूबेदार मेजर से ज़्यादा होनी चाहिए। तीसरा सवाल है जेसीओ जवानों का, who proposed second lieutenant rank be scrapped but never bothered for sepoy rank to be scrapped. यानी ऐसा कौन है जिसने ये प्रपोज किया कि जो सेकंड लेफ्टिनेंट रैंक है उसको सेना से निकाल दिया जाए लेकिन सिपाही रैंक को हमेशा के लिए रखा जाए। जेसीओ जवानों के सबसे नीचे की रैंक है सिपाही, अधिकारियों में सबसे नीचे की रैंक थी सेकंड लेफ्टिनेंट। सेकंड लेफ्टिनेंट को निकाल दिया गया लेकिन सिपाही रैंक को अभी भी रखा गया है।
चौथा क्वेश्चन पूछते हैं जेसीओ जवान, who proposed reduction in time scale for captain, major and lieutenant colonel and increase in time for havildar, sergeant, petty अफसर। यानी वो कौन अधिकारी था जिसने ये सजेस्ट किया कि कैप्टन, मेजर और लेफ्टिनेंट कर्नल के लिए जो टाइम स्केल प्रमोशन होता है उसकी जो सर्विस कंडीशन है उसको घटिया, घटा दिया जाए और हवलदार, सार्जेंट और पेटी अफसर के लिए इस टाइम को बढ़ा दिया जाए। जेसीओ जवानों की ओर से पांचवां सवाल है, who propose that minimum time for JWO in Indian Air Force be 19 years in selection and brought lieutenant colonel in time bar to 13 years. In both cases minimum time was 17 years for selection grade. यानी इससे पहले 17 साल में जेडब्ल्यूओ और लेफ्टिनेंट कर्नल दोनों को प्रमोशन मिलता था, लेकिन ऐसा कौन है जिसने जेडब्ल्यूओ के लिए 19 साल कर दिया और लेफ्टिनेंट कर्नल के लिए सिलेक्शन ग्रेड में 13 साल के बाद में फिक्स कर दिया। Lieutenant colonel pay increase on promotion from major by 32,000 to 35,000 in 13 years time bar, while for sergeant 13 years time bar 1800 only. For selection grade JWO it increased by 3,800 DA at the rate 119% referred. यानी जेडब्ल्यूओ और लेफ्टिनेंट कर्नल के लिए जो पे और उनके लिए मिनिमम जो सर्विस है सिलेक्शन ग्रेड के लिए, फर्दर प्रमोशन के लिए, टाइम स्केल के लिए, इनमें इतना बड़ा भेदभाव किसने किया। छठा क्वेश्चन है जेसीओ जवानों का, who proposed that promotion for sergeant and above will be based on ACR oblique merit and for officers for promotion time bar. यानी सार्जेंट, हवलदार, इनके ऊपर जितनी भी रैंक है उनका प्रमोशन एसीआर के आधार पर किया जाएगा, आर्मी में नायक से हवलदार के लिए भी, लेकिन ऑफिसर्स के लिए एसीआर लागू नहीं है। उनको 4 टाइम बार जो टाइम स्केल प्रमोशन है, जो फिक्स टाइम प्रमोशन है, कैप्टन, मेजर, लेफ्टिनेंट कर्नल और आगे टाइम स्केल कर्नल, इनके लिए जो 4 प्रमोशन है उनके लिए कोई एससीआर की जरूरत नहीं है। यदि एससीआर कैसी भी हो तो इनको टीएस तो बना ही दिया जाता है। तो ये भी किसने प्रपोज किया? अधिकारियों का भी टाइम स्केल भी एससीआर के आधार पर मिलना चाहिए। अगला है सातवां क्वेश्चन है जेसीओ जवानों का, who brought lieutenant colonel to pay band 4 and not brought havildar to pay band 2? As per sixth central pay commission report pay band 4 was given to major general and above. छठे पे कमीशन में पे बैंड 4 था वो मेजर जनरल और उससे ऊपर की रैंक के लिए था, लेकिन लेफ्टिनेंट कर्नल को भी पे बैंड 4 में लाके खड़ा कर दिया, जबकि हवलदार अभी भी पे बैंड 1 में है, उसको पे बैंड 2 में क्यों नहीं लाया गया?
आठवां क्वेश्चन पूछते हैं जेसीओ जवान, who made policy to kick more than 70% सिपाही after 17 years of army service without single promotion and keep officers in service up to 55 years. यानी किसने ये पॉलिसी बनवाई कि सिपाही को 17 साल के बाद में 70% सिपाही को आउट कर दिया जाए, जबकि बिना प्रमोशन के अफसर्स 55 साल तक सेवा कर सकते हैं। नौवां क्वेश्चन है जेसीओ ओआर का, who justified that your car will become scrap within 4 years and you be allowed to buy again through CSD but a jawan's car will not get a scratch for life time. एक जवान सर्विस के दौरान एक कार और रिटायरमेंट के बाद में एक कार खरीद सकता है, लेकिन एक अधिकारी हर 4 साल में एक कार खरीद सकता है। तो ये पॉलिसी किसने बनाई कि अधिकारियों की कार 4 साल में खराब हो जाती है, जबकि जेसीओ जवानों की कार सर्विस के दौरान सही रहती है और रिटायरमेंट के बाद में जो कार खरीदेंगे वो भी सही रहती है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, जबकि अधिकारियों की कार खराब हो जाती है, वो स्क्रैप करने लायक हो जाती है। दसवां क्वेश्चन पूछते हैं जेसीओ जवान, who proposed to reduce pension from 75% to 50% for JCOs and OR and increased from 33% to 50% for officers in 1973. अधिकारी हमेशा ही जेसीओ एंड ओआर की पेंशन के लिए यह कहते रहते हैं कि 1973 में इनकी पेंशन को 75% से 50% कर दिया गया था, लेकिन कभी भी यह नहीं कहते कि 1973 में हमारी पेंशन को 33% से 50% बढ़ा दिया गया या फिर हमने बढ़वा लिया क्योंकि हमने प्रपोज किया। तो इसके बारे में बताएँ कि ये प्रपोजल किस अधिकारी ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, 11वां क्वेश्चन है जेसीओ जवान का, one rank one pension is meant for JCOs and OR, यानी ओआरओपी केवल जेसीओ एंड ओआर के लिए थी। Who propose to implement OROP for officers of armed forces who served more than 55 years. OROP केवल उन्हीं के लिए थी जो कम समय में रिटायरमेंट हो जाते हैं, उनकी पेंशन में उतार चढ़ाव होता है, तो सबकी pension rank wise service wise बराबर मिले, इसके लिए जेसीओ एंड ओआर और इसके साथ साथ एयरफोर्स और नेवी के समान रैंक के जो जवान हैं उनके लिए ओआरओपी लाने का मकसद था। लेकिन इसके बीच में किसने टांग अड़ाई और को, किसने प्रपोज किया कि अधिकारियों को भी वन रैंक वन पेंशन मिले। उनको तो पहले ही पच-, 55 साल सर्विस के बाद में इतनी पेंशन हो जाती है कि ओआरओपी की आवश्यकता ही नहीं है, फिर भी इन्होंने अपने लिए ओआरओपी लागू करवा दी। तो इसका प्रपोजल कौन लेके आया? बारहवां क्वेश्चन है जेसीओ जवान का, who propose that a JCO OR become LMC will not be given sheltered appointment and an officer will be allowed to continue his service even through, even though being LMC. यह आपने भी देखा होगा, JCO OR low medical category होता है तो उससे शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट का सर्टिफिकेट साइन करवाया जाता है कि वो आगे सर्विस करना चाहता है या नहीं। यदि वो सर्विस करना चाहता है तो कमांडिंग अफसर उसकी सर्विस को नोट रिकमेंड कर देता है, जिससे कि वो रिलीज मेडिकल बोर्ड आउट या इनवैलिड मेडिकल बोर्ड आउट हो जाता है। लेकिन अधिकारियों के लिए ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि उनसे शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट का सर्टिफिकेट साइन करवाया जाए। वो लो मेडिकल कैटेगरी होने के बावजूद भी 55 साल सर्विस कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है जेसीओ जवानों का कि controller and auditor general of India observe that 40% officers retired with disability pension. After that government implemented new policy in disability pension and named as impairment relief. 21 सितंबर 2023 को एक पॉलिसी आई है जिसका नाम है कैजुअलिटी पेंशनरी अवार्ड 2023 और उसमें डिसेबिलिटी पेंशन और डिसेबिलिटी एलिमेंट को खत्म करके इम्पेयरमेंट रिलीफ उसका नाम दिया गया है। ये पॉलिसी आने के बाद में अधिकारियों में हड़कंप मच चुका है, क्योंकि कैग ने यह पॉइंट आउट किया था कि हर दो अफसर में से एक अफसर डिसेबिलिटी पेंशन के साथ ही रिटायर होता है, तो इसके लिए लगाम लगानी चाहिए और सरकार ने लगाम लगाने के लिए 2023 की नई डिसेबिलिटी पेंशन की पॉलिसी जारी की है और ये जारी करते ही अधिकारियों को मिर्ची लग गई है। Mostly benefits of officers cut down and income tax rebate may also be stopped in disability pension. ये पॉलिसी आने के बाद में जो डिसेबिलिटी पेंशन के ऊपर इनकम टैक्स रिबेट मिलता था वो अब इनकम टैक्स का रिबेट नहीं मिलेगा, उसके ऊपर इनकम टैक्स लगेगा। और इसी बात से सभी अधिकारी घबरा गए हैं कि हमारी जो डिसेबिलिटी पेंशन है उसका मोटा हिस्सा इनकम टैक्स में चला जाएगा। उसी को लेकर ये बावले हो रहे हैं और बार-बार जो कांग्रेस का एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट है वो इकट्ठा होकर अपनी बयानबाजी कर रहा है। Hence officers started to cry. जबकि पता है कि जवानों को कितना डिसेबिलिटी पेंशन मिलेगा, 6 से 8 हज़ार रुपये मिलते हैं, पचहत्तर हज़ार रुपये तक मिलते हैं, तो उसमें कितना टैक्स ले लेगी सरकार। लेकिन अधिकारियों के जो डिसेबिलिटी पेंशन है वो हर महीने 1.5 लाख रुपए से 2 लाख रुपए है और साल के 20 से 25 लाख रुपए तो डिसेबिलिटी पेंशन के ले लेते हैं। तो इनको है सरकार के खजाने में इनकम टैक्स जमा करना पड़ेगा, इसलिए ये उछल रहे हैं और कूद रहे हैं। तो इसमें अधिकारियों को इनकम टैक्स जमा करने में क्या प्रॉब्लम है वो कोई बता सकता है। चौथा, फोर्टीन्थ क्वेश्चन है जेसीओ जवानों का कि Congress party framed ex serviceman department in which all members are officers. Congress party ने अभी 3 महीने पहले एक एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट बनाया है जिसका हेड कर्नल रोहित चौधरी साहब को बनाया है। उसमें जब भी देखते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में अधिकारी बैठे रहते हैं कैप लगा के, they should tell the ex serviceman community that how many JCOs oblique OR are in ex serviceman department of Congress party. उन 4-5 जो अधिकारी आते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसमें एक बोलते हैं बाकी सब, अ, बैठे रहते हैं, तो उनमें से सभी में से कोई एक ये बताए कि आपकी जो एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट की पार्टी है उसमें कितने जेसीओ एंड ओआर है।
जब जेसीओ ओआर है ही नहीं तो आप इस एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट का हेड बनकर जेसीओ ओआर की बात क्यों करते हो? आप अपने अधिकारियों के लिए लड़ो। आपको पता है, यदि आपको ऐसा लग चुका है कि बीजेपी की जगह कांग्रेस सरकार आएगी और आपने पहले से ही एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट बना दिया और बाद में इसको आप एक्स सर्विसमैन कमीशन में कन्वर्ट कर दोगे, तो आप अपने ही अधिकारियों की बात करोगे ना। जेसीओ एंड ओआर के अधिकारियों की बात करने के लिए आप अपनी एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट में जेसीओ एंड ओआर को भी रखना पड़ेगा, उनके भी सुझाव आपको लेने पड़ेंगे। तो आप ये बताएँ कि आपका जो एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट है उसमें कितने जेसीओ है और कितने ओआर है, और उनको भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में साथ में लाके बिठाया जाए, जहां पे उनका परिचय करा जाए कि ये फलाना फलाना हवलदार है, ये फलाना फलाना नायब सूबेदार है, ये फलाना फलाना सिपाही है और ये फलाना फलाना सूबेदार मेजर है। नहीं, आप हमेशा ही अपना ही फ़ायदा देखोगे। और इस एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट में पूरे के पूरे अधिकारी हैं, जिसमें कई और मेजर जनरल और जनरल को शामिल किया जाएगा, बाद में उनको टिकट दिया जाएगा। चलिए पंद्रहवां सवाल है जेसीओ ओआर का कि Congress party's ex serviceman department has not taken the anomalies in OROP one and OROP two till date. यानी एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट बनने के बाद भी अभी तक आपने कभी भी जेसीओ ओआर की पेंशन एनोमलीज के बारे में बात नहीं की, इवन दो आपने one rank one pension one और टू के बारे में भी बात नहीं की। And as the election of 2024 is close, और जैसे ही 2024 के लोकसभा के चुनाव नज़दीक आने लगे, they started to shouting for JCOs and OR. आप अब JCO JCO OR OR करने लगे। Why they not taken up the issue of pension anomalies of JCOs and OR till date. तो आप में से कोई ये बताने की कोशिश करें कि आपने 2014 से लेके अभी तक जेसीओ एंड ओआर की बात क्यों नहीं की। सोलहवां क्वेश्चन है जेसीओ एंड ओआर का, who are demanding for NFU. NFU है नॉन फंक्शनल अपग्रेडेशन। जब आपने 55 साल नौकरी भी कर ली, उसके बाद आपने वन रैंक वन पेंशन का फ़ायदा भी उठा लिया, तो अब आपको जेसीओ जवानों को मिलने वाली एमएसीपी से जेलेसी क्यों हो रही है, उससे ईर्ष्या क्यों हो रही है? जेसीओ जवानों को मिलने वाली एमएसीपी के नाम पर आप नॉन फंक्शनल अपग्रेडेशन की बात कर रहे हैं। आपको मैं थोड़ा बता देना चाहता हूँ, जो व्यूअर्स है उनको बता देना चाहता हूँ कि ये एनएफयू क्या है। एनएफयू एक ऐसी प्रणाली है, सिस्टम है, जिसमें कि अधिकारियों के बैच में से मान लो कि 40 अधिकारियों का कोई बैच है जिन्होंने एक साथ ट्रेनिंग की है, कमीशन लिया है, उनमें से एक भी अधिकारी यदि प्रमोट हो जाता है तो जो अधिकारी प्रमोट होता है उसको जो फ़ायदा मिलने वाला है वो सेम फ़ायदा बाकी बैच के सभी 39 अधिकारियों को मिले। इसका मतलब है एनएफयू, जो कि सिविल आईएएस आईपीएस जो फॉरेन सर्विसेज होती है उनमें होता है, और उस वही डिमांड कर रहे हैं सेना के अधिकारी कि हमें भी एनएफयू दिया जाए।
तो ये प्रपोज करने वाला कौन अधिकारी है इसके बारे में भी बताएँ। सत्रहवां क्वेश्चन है जेसीओ जवानों का, government issued new policy on disability pension in on 21 September 23 and directed that cadets invalidate out during training will not be benefited with disability pension, hence officers become angry. आप ये बताएँ कि पहले जो पॉलिसी थी जिसमें यह था कि कैडेट्स यदि ट्रेनिंग के दौरान इनवैलिड आउट हो जाते हैं लो मेडिकल कैटेगरी के कारण, कोई इंजरी के कारण, तो उनको पेंशन नहीं मिलेगी, यानी डिसेबिलिटी पेंशन नहीं मिलेगी। और बीच में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार मिलना शुरू हो गई, लेकिन 21 सितंबर 2023 से सरकार ने इसको फिर से बंद कर दिया। तो ये किसको तकलीफ हो रही है कि इनको पेंशन मिलनी चाहिए, बताएँ। अठारहवां नंबर क्वेश्चन है, ऑफिसर्स टेकिंग जवान एज सहायक and if they denied they are side stepped, यानी अधिकारी जवानों को सहायक रखते हैं और जब वही सहायक, वही जवान सहायक ड्यूटी के लिए मना कर देता है तो उसको साइड स्टेप कर दिया जाता है। Who is responsible for death of rifleman Amit Singh? तो यहाँ पे बताने की कोशिश करें या बताएँ, राइफलमैन अमित सिंह की जो डेथ हुई है उसके लिए कौन जिम्मेवार है। अगला क्वेश्चन 19, are the officers considering JCOs oblique O R as fool? क्या अधिकारी जेसीओ जवानों को मूर्ख समझ रहे हैं? Why they are calling जवान जेसीओ ओ आर, यानी जब चुनाव नज़दीक आ चुके हैं तो वो क्यों जवान जेसीओ ओ आर, अधिकारी अपने आप को जवान कहते हैं, क्यों कहते हो आप अपने आप जवान? आप अधिकारी हो, अधिकारी को जेसीओ एंड ओ आर को जवान कह सकते हैं। तो आपने क्या जेसीओ जवानों को मूर्ख समझ रखा है कि इनको हम अपने साथ में मिला लेंगे और बार बार वोट की चोट, वोट की चोट कहते हो, तो वोट की चोट अधिकारी कितने हैं, किसको वोट की चोट मार सकते हो? वोट की चोट जेसीओ एंड ओ आर मार सकते हैं और वो अपना डिसाइड खुद करेंगे। आपको उसके हिम्मती बनने की क्या जरूरत है कि जेसीओ ओ आर, जेसीओ ओ आर जवान वोट की चोट मारेंगे। वोट की चोट जिसको मारना होगा जेसीओ ओ आर पहले से 2014-13 में मार चुके हैं और 2024 में जिसको मारना होगा वो मारेंगे। आपको जेसीओ ओ आर से क्या करना जब आपके एक्स सर्विसमैन डिपार्टमेंट में जेसीओ आर है ही नहीं। चलिए last question, many more can be listed here, यानी ये जो 19 क्वेश्चन कड़क सवाल पूछे गए अधिकारियों से, इसके अलावा भी और भी कई ढेरों सवाल हैं जिनको यहाँ पे लिस्ट आउट किया जा सकता है, लेकिन ये सवाल मेन सवाल है, इनके यदि कोई जवाब दे दे तो आगे और भी लिस्ट आ सकती है। But hope the above mention points are enough to tell you that stop fooling us on the name of babus.
जो ऊपर 19 क्वेश्चन पूछे गए हैं वो आपके लिए बहुत है। इनके यदि आप जवाब दे देते हो तो अच्छी बात है, नहीं तो जो बाबू जो नेताज के नाम पर आप जेसीओ एंड ओआर के नाम पर राजनीति करनी शुरू कर दिया ना आपने, उसको बंद कर दो। I am sure 90% officer sitting in AC office at headquarters are real culprit behind the all discrimination and injustice for above said points. यानी जेसीओ एंड ओआर के साथ में जो भी भेदभाव हुआ है, जो भी अन्याय हुआ है, उसके लिए 90% वो अधिकारी है जो एसी में बैठकर आदेश पास करते हैं। इसके बारे में आप सबकी क्या राय है? इस वीडियो को आप शेयर करते रहिए, शेयर करते हुए नहीं रुकना चाहिए ताकि हर एक जवान जेसीओ तक ये वीडियो पहुंचे और उनके अधिकारियों, अधिकारों के ऊपर जो कैंची चलाई जा रही है सेना के अधिकारियों द्वारा, रिटायर्ड अधिकारियों द्वारा, उसके बारे में उनको पूरी समझ आ सके कि असली आपकी पेंशन और जो पे एनोमलीज है उसके पीछे कल्प्रिट कौन है। अभी सरकार जो बजट जारी करती है उस बजट में बराबर हिस्सा होता है, उसमें से यदि एक वर्ग ज़्यादा हिस्सा ले लेता है तो बाकी जितना भी वर्ग है उसको बाकी बचे हुए बजट में से ही उतना ही मिलेगा। जैसे हम बात करें कि सरकार ने अधिकारियों जेसीओ एंड ओआर के लिए सौ रुपये का बजट का प्रावधान रखा, इस पूरे साल में सौ रुपये से काम चलाना है, जिसमें से तीस रुपये अधिकारियों का है और बाकी सत्तर रुपये जेसीओ जवान का है। अब उस तीस रुपये में यदि अधिकारी संतुष्ट नहीं होते हैं और वो डिमांड करते हैं कि हमें चालीस रुपये चाहिए, तो बाकी बचा जेसीओ ओआर के लिए साठ रुपया, उसी में से जेसीओ एंड ओआर को मिलेगा। तो यहाँ पे हक मारा गया। जब जब भी अधिकारियों ने जेसीओ जवानों के अधिकारों के ऊपर कैंची चलाई है तो जेसीओ एंड ओआर को डिप्रीव्ड होना पड़ा है, उनको कम उनका हक मिला है और यही कारण रहा वन रैंक वन पेंशन में। और अब डिमांड करी जा रही है एनएफयू की। इसके बाद भी एनएफयू आता है तो भी जेसीओ एंड ओआर को एमएसीपी में घाटा देखने को मिल सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके अधिकारों पर कैंची जरूर चलेगी। इसलिए साथियों, जेसीओ एंड जवान जग जाएं, अपने अधिकारों को संभाल के रखें और जहां पे भी अन्याय होता है वहां पे लड़ना शुरू कर दें। 2024 एक अच्छा मौका है, समय आपके पास है, पटल आपके पास में है, रास्ता आपके पास में है, सोचना आपको है, किसी के बहकावे में नहीं आना है, इनके पीछे घूमने की आवश्यकता नहीं है। आप में इतनी ताकत है कि आप अपनी मांगों को मनवा सकते हैं, लेकिन जो आपसी झगड़ा है उसको ख़त्म करके। तो ये जो 20 सवाल यहाँ पे पूछे गए हैं, इनमें से जो भी इलाइट क्लास है, जो डिफेंस अफसर्स है, वो जवाब दे सकते हैं। कोई सूटेबल उनके पास में रिप्लाई हो तो बता सकते हैं कि ये इस कारण हुआ था। बने रहिए चैनल के साथ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। Jai Hind।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.